राज़्टी एक्षिनानी अग्री थार्वजी से तो आप सब को नाप रहते हैं ठीक रहते हैं, लेस्ट है मेरे बाद, लेस्ट है मेरे बाद हमारी पार्टी के सभी यहां पर वरिस्त नेता राज़््टी उपार्देक्ष, राज़््टी महास्थचेव, आदेने एहमद असन साथ और सभी हमारी पार्टी के वरिस्त नेतागर, बहुत खुशी की बात है के आज हमारी पार्टी में, समाजवादी पार्टी में, बड़ी संख्या में दूसरे दल से लोग मिल रहे हैं आगरा से और बहुत खुशन समाजवादी में रहे नेता, मदसरन शर्माजी एक लंबे समय से राजनीत में थे और लगातार उस पार्टी को मजबूत करने का काम किया मुझे खुशी है कि मदसरन शर्माजी के आने के बाद, पूरे आगरा में और आस पास के जिलों में, पार्टी के प्रतिक बहुत महतपूर संदेश जाने वाला है हाला कि मेरी इन से मलाकात लखनू में हुई थी, लेकिन जब राज्चे सम्मिलन था, हम समाजवादी लोग जानते हैं कि आगरा का जब कभी भी कारकम हुआ होगा, समाजवादी पार्टी आगे बढ़ी होगी और इसलिए अगर आगरा के और आजपास के एक महतपूर नेता अगर पार्टी में शामिल हो जाएं तो मैं चाय भी पीने उनके घर पर गया, मुझे खुशी है कि आज वो अपने तमाम साथियों के साथ समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए है और जब हम लोग चुनाओं में जाएंगे आने वाले समय में हमारी पार्टी की उज़ा और तागत बढ़ती नजर आएगी वहीं हमें बढ़ाई देंगे मनीज जैशवाल जी को कि आज हमारे साथ वो आ गए हैं और वैपारियों को जोड़ने का सिलसला में नियागरा में भी कहा था कि हमारी पार्टी की कोशिस होगी कि ज़्यादे से ज़्यादे वैपारी वर्ग में जाएं और उन्हें जोड़ें क्योंकि सबसे ज़्यादा संकट, परेशानी और वैपार का नुक्सान अगर किसी का हुआ है तो वैपारी लोगों का हुआ है पहले तो वैपार को नोट बंदी ने बरबाद कर दिया और सरकारों ने ये कहा कि नोट बंदी से भैस्टा चार समाप्त हो जाएगा काला धन समाप्त हो जाएगा लेकिन आज परडाम मिलने की वज़े जो परडाम मिलने चाहिए थे वो परडाम भी आज भी नहीं मिल पाए है जहां नोट बंदी से उभर नहीं पाए थे कारोबार ठब हो गया था लोग की नौकरी रोजगार चिन गए उसके बाद GST जैसा मामला जो सामने आया है जो परिशानियां पैदा की है इस ते पूरा का पूरा बैपार रुग गया है कारोबार ठम गया है जिन लोगों के टर्णोबर जादा होते थे या छोटा मोडा कारोबार करते थे उनका भी कारोबार रुग गया नोट बंदी और GST ने दोनों ने देश के GDP को कम करने का काम किया है सरकार कोई भी दाबा करें लेकिन अभी तक जो टेक्निकल पार्ट है उसमें कोई सुधार नहीं ला पाए जो सरड़ी करण की बात हुई थी वो भी सुधार नहीं ला पाए लेकिन जहां-जहां चुनाव है महां कुछ राहत वैपारियों को दिये लेकिन उससे भी कुछ बात बंती नहीं है GST से परेशान केबल हमारे साथ जुटे हुए लोग नहीं है बलकि आम लोग भी उससे प्रभावित हुए है और वैपार पूरा का पूरा देश का बरवाद हो गया मुझे खुशी है इस बात की कि मनीज जहस्वाल जी आज हमारे साथ जुटे हैं इस के साथ आने से हमारी पार्टी को और मजबुती बस्ती में मिलेगी वहीं शीमती मितलेस पाल जी पूर लोग दल बिधायक रही है मुझफर नगर से हमें खुशी है कि उनके आने से हमारी पार्टी मुझफर नगर में भी आगे बड़ेगी साथी साथ अशोक कमार बिंद भानू परसाथ बिंद शीमती बंदना राके शुकला राजीव शर्मा जी और वहीं सेनी समाज के बड़े निता अभी जब मैं मेरट गया था तो मैं जान बूच करके उनके घर गया था और इसलिए घर गया था कि हम लोगों को जोड़ना चाहते हैं और हम अपने तमाम समाजवादी साथियों से भी कहेंगे कि जब तक आप उन लोगों के बीच बैठेंगे नहीं तब तक आप उन्हें नहीं जोड़ पाएंगे इसे लगातार जब तक चुनाव नहीं हो जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में देश के चुनाव तब तक हम समाजवादी लोगों के घर जाएंगे उन्हें मनाएंगे समझाएंगे और अपनी पार्टी से जोड़ने का काम करेंगे और उसी रास्ते पर आज मुझे खुशी है बात की कि तारजन साथी जी जो पूर में मंती रहे राज जी महासची भी रहे वो आज समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए है मैं इनके तमाम साथियों का अपने दल में स्वागत करता हूँ बढ़ाई देता हूँ और आगरा के लोगों को विशेष धन्यवाद और बढ़ाई देता हूँ कि बड़ी संख्या में सुधन शर्माजी के साथ कारकरता पार्टी में शामिल हूए हैं यह हमारा हॉल छोटा पड़ गया जितने साथी आगरा से आये हैं यह हमारा हॉल छोटा पड़ गया है इससे ज़्यादा लोग हमें सणकों पर भार दिखाई दे रहे हैं असान इसलिए भी हो गया आसान इसलिए भी हो गया कि सड़क बहुत अच्छी है अब आग्रा वालों पे गाड़ी की कमी है ने और यह अच्छा हुआ आग्रा वाले यहां आ गए नहीं तो कहीं आपको भी ताज मेल के वेस्ट गेट पर जारू लगाना पड़ जाता है और ये देखो समय कैसा बदलता है जो लोग ताज मेल को देखते ही जाने क्या क्या कहने लगते थे ताज मेल को अपनी संस्कीती क्या हिस्सा नहीं मानते थे अपनी हेरिटेज नहीं मानते थे ठीक बात है उनकी बिचार हो सकते हैं लेकिन देखो भगवान राम ने क्या कर दिखाया कि आज वेस्ट गेट पर ही स्वक्ष्टा का अभ्यान चलाना पड़ गया ताजमेल के वेस्ट गेट पर हम तो भगवान राम का धन्यवाद देंगे यह हमारा कमाल नहीं है नागरावालों का कमाल है हम तो भगवान राम का धन्यवाद देंगे और मज़सन सनुवाजी का धन्यवाद खास कर देंगे क्योंकि इनके आने से ही कुछ बदलाब दिखाई दे रहा है कि वेस्ट गेट पर भी अब जाडू लग रहा है भी आगया है यह जो चुनाव है अभी आने वाले समय में यह कुड़ा ख़तम करने वाला ही है क्योंकि जो चुने जाएंगे उनकी जिम्मेदारी होगी कि नाली साफ हो और कुड़ा भी सहर में न दिखाई दे मैं यह कह सकता हूँ आज इस कारकम के माद्यम से क्योंकि तारीक अभी नहीं आई है अगर कुड़े की सफाई कोई कर सकता है और कुड़े को कोई ठीक सा समझता है तो वो है समाजवादी पार्टी कुड़े को कहां फेकना है कुड़े को कहां रखा जाए शायद हम समाजवादियों से बेतर कोई नहीं समझता होगा इसलिए तमाम मुत्पदेश की जनता से हम कहेंगे कि इस कूड़े हटाने के लिए कूड़े को सफाई में बदलने के लिए समाजवादियों की भी मदद करें हमने तो ये कहा है कि आगरा अंतराष्टी शहर है कारोबार बड़े पैमाने पर होता है लोग बड़े पैमाने पर आते हैं दुनिया के दूसरे हिस्से से लोग आते हैं और कभी कभी बाचीत में हमें जानकारी मिली है कि लोग अपने को वादा करते हैं साथ ही को वादा करते हैं कि अगर हमारा आगे सफर होगा साथ साथ तो फलाने वर्स में हम जाकर के ताजमेल को देखेंगे उस कुर्सी पे बैठ करके तस्वीर खिचाएंगे जाडू तो लग गई है हमें इंतजार तस्वीर का है हमारी तो बच्पन की भी तस्वीर है उसके सामने हमारे जितने लोग हैं सब की तस्वीर होगी ताजमेल के सामने और जो ताजमेल देखने जाता है उसकी ख्वाइश होती है कि ताजमेल के सामने उसकी तस्वीर जरूर खिच जाए मैंने इसलिए कहा कि पतकार साथी आप समझ नहीं पाए बात मैंने कहा था कि कुछ लोग अपने साथी को वादा करते हैं कि फलाने फलाने साल में जब हम लोग साथ होंगे तब जाकर के ताजमेल के साथ फोटो कھیजवाएंगे इसलिए ताजमेल के आजवाद जितना काम समाजवादियों ने किया है उन्हें गोंती पे सबसे पहला देश का रवर डेम बना था गोंती का किनारा पसंदिया है रवर डेम रोक दिया लेकिन दुनिया में जो बदनामी हुई भारती जन्ता पार्टी की कहीं ने कहीं कें से दवाब आया होगा तब जाकर के ताजमेल पे मुख्वंती जा रहे है और वहाँ बता रहे हैं कि उनकी सकार ने क्या क्या काम किया है और हम बताना चाहते हैं कि उन्होंने क्या क्या काम रोका है वहाँ डेम बनने वाला था वो रोक दिया रबर डेम वहाँ पर मुगल मुजियम बन रहा था वो रोक दिया ताज कैफे सेंटर बन रहा था वो रोक दिया फत्यवार रोड को बनना था फोर्लेंज सुन्दर अच्छी जिस तरह से वो बनी है कोबल स्टोन्स की उससे बहतर सड़क बननी थी ये जो पार्किंग का कल सुप्रीम कोट से आया शायद सरकार अगर ध्यान से अपनी बात रखती तो शायद सुप्रीम कोट भी सहमत होती कि वह सबसे ज्यादा पार्किंग की कितनी जरुवत है वहाँ पर वो भी रुक गया आपकी इनर रिंग रोड जो बन रही थी आदी अधूरी बन गई आदी और बननी थी वो भी रुक गया और जितना विकास कारे होना था आगरा का वो सब का सब भारती जंटा पार्टी की सरकार ने रोका है मैं लगता है कि मुख्वंत्री गए तो शायद कुछ आगरा को थोड़ा बहुत मिलेगा जहां तक हमारे साथी साथ आए हैं उन सबी साथियों का मैं स्वागत करता हूँ बधाई देता हूँ और हाली में एर फोर्स का मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूँगा अपनी तरफ से प्रदेश की जन्ता की तरफ से प्रेस की तरफ से भी और भारते जन्ता पार्टी के लोग नहीं गए उनकी तरफ से भी कि उन्होंने बहुत शानदार एक एयर शो कराने का काम एक्सप्रेस वे पे किया है शायद BJP के लोगों को Expressway में कोई कमी नजर नहीं आई हो सकता है उनके लोग मुबाइल के माद्धियम से WhatsApp के माद्धियम से RSS के माद्धियम से कह सकते है कि सड़क तो ठीक दी शायद हर कुलिस में कुछ कमी रही होगी जिसकी वे से उतर गया है इस एई iphone वे सबी का धन्यवाद देता हूं और क्योंकि सरकार को काम नहीं दिख रहा ज़ता है मैं तो एक अख्वार पढ़ रहा था उसमें लिखा कि समाजवादी लोग कागच पर कामगच पर कामगच थे समाजवादी लोग कागच पर कामगच थे शायद की सड़क कैसी है और वो जगे भी देख लेंगे जहां पर अभी कुछ दिन पहले ये अफोस में बहुत अच्छे एरक्राफ्ट उता रहे थे इसे इन तमाम साथियों का जो आज पार्टी में शामिल हो रहे हैं हम अपनी की तरफ से और पार्टी की तरफ से इन सब का स्वागर करते हैं हमें अमीद है ये मिल करके और इनके सहोगी साथी मिल करके हमारी पार्टी को आगे बढ़ाने का काम करेंगे और साइकिल की रफ़तार को और तेजी से आगे ले जाने का काम तरेंगे हमारे समर्थक साथियों से एग मिट चुप रहे हैं थोड़ी अगर बातचीत करना चाहेंगे तो उन्हें कर लेने दा आप लोग कुछ बोलना नहीं आप लोग के बस सुनना क्योंकि यहां प्रेस के साथी भी हैं इसलिए यह तो पुराना याद दिला दिया कि एक सरकार ऐसी थी जहां नजर बंद कर दिया रहा था लोगों को मैं यह कहता हूँ एक बात जो कहना भूल गया था मैं नजर बंदी से मुझे वाद याद आ गई यह सरकार भारती जन्ता पार्टी की बहुत ही अन्याय करने वाली है दुख देने वाली है आंगनवारी की कायकरता केबल अपनी मांग लेकर के आई थी और उन मांगों को लेकर के आई थी जो भादी जंदा पार्टी के लोगों ने उनसे वादा किया था चुनाओ के समय पर उन्होंने चुनाओ के समय पर जो वादे किये थे उन वादों को याद दिलाने आई थी लेकिन इस सरकार ने किस तरीके से उनके साथ अन्याय किया लाठी चार्ज किया और मैं तो कहूंगा कि उन महिलाओं का कितना बड़ा अपमान भाती जंता पार्टी की सरकार ने किया जहां पर महिला पुलिस नहीं हुई पुलिस जो पुलिस थी उसने अन्याय किया और वो तस्वीरें आपके माद्यम से हम लोगों तक पहुंची है देखी है कि ऐसा शायद लखनों में कभी भी महिलाओं के साथ किसी सरकार ने ने किया होगा जितना भाती जंता पार्टी की सरकार ने किया है यह वही याद दिला रहा है कि जिस तरीके से बनारस हिंदू इनिवस्टी में छात्राओं के साथ इनकी सरकार ने अन्याय किया था और याद रखना जो सरकार अन्याय करती है समय आने पर जंता ऐसी सरकारों को सबग सिखाने का भी काम करती है क्या चला रहे हैं क्राइम में ये बात कह सकता हूँ कि लूट पार्ट इतनी बड़ी है जिसकी आप तल्टना नहीं कर सकते है अखवारों में और हमें दूसरे लोगों के मादें से सुचना मिलती है न जाने कितनी चोरी छीना जप्ती पैसे की लूट पार्ट ये बड़ी है और इसलिए बड़ी है कि लोगों के पाद नौकरी और रोजगार नही है जो कारोबार हो दा वो रुख गया है मैं जानना चाहता हूँ कि बिल्डंगें कितनी बन रही है स्कूल कितने बन रही है मेडिकल कालिज कितने बन रही है या गिट्टी या मौरंग या कहा है सब काम ठप है मज़दूर है यह नहीं कहां नौकरी करेगा कहां कारोबार करेगा काम कहां मिलना मज़दूरों को तो इस लिए ये बहना न करें सरकार इस सरकार ने पूरे देश की और समाज की अरवरबस्ता को चौपट कर दिया है और जो परेटनों के साथ हुआ है मैंने अख़वार पढ़ा है में जी जानकारी केवल अख़वार के माद्यम से है कि एक लड़का अपनी गर्फरेंड के साथ घूमने आया फते पुसीकरी और उसके साथ सेलफी खिचाने की कोशिश की जब उसने मना किया तो उन्होंने मारा पीठा अस्पताल तक भरती हो गए मैं जानना चाहता हूँ वो रोमियो वाली पुलिस कहां पर है वो रोमियो वाली पुलिस कहां पर है और पता कर लीजे आप जिन लोगों ने ये छेठानी की है नहीं चाहते हैं कि टूरिजम बढ़े इस देश में बताईए वहां CISF है पुलिस है पुलिस है CISF है और ना जाने कितनी पुलिस रहती है और ताजमेल के अंदर चले गए और कह रहें कि शिव मंदिर है यह बंतरों को चार्ण करने लगे जाकर के केवल भगवा पहन करके मै क्याते हैं कि वो वंडर्स में आता है सरकार हटा दे उस सूची से नाम इसका क्या हिम्मत है के इस सरकार की और प्रदेश सरकार की कि उस वंडर्स की सूची में से ताजमेल को हटा देगा देखें मैं मैं आप से कहना चाहता हूँ भारती जन्ता पार्टी के बहकामे में हमें और आपको नहीं आना चाहिए क्योंकि वो जेम में ओपियम लेकर के चलते हैं जब उनसे ब्रोजगारी की बात करोगे रोजगार की बात करोगे काम की बात करोगे उनसे बताओ आलू कितना खरीदा है मतलदन सर्मा जी जानते होंगे या आगरा वाले जानते होंगे बताओ इनका आलू कितना खरीद गया जब ये आलू की कीमत नहीं दे सकते आलू का बुरा हल कर दिया किसानों आध्मत्या कर ली और पूरे किसानों को कहीं रहात नहीं मिल लई आलू के किसान से पूछिए क्या हाल है और बरबाद हो गया कॉल्ड इस्ट्रोर वाले भी कोई पूछने वाला नहीं आलू फिका पड़ रहा है आलू और इनसे बहतर कौन समझेगा ये रामजया समझी है मदवन सर्मा जी जो आलू के सबसे सेंटर पर रहते हैं तो बताओ आलू की कीमत क्या देवी सरकार देना नहीं चाहती इसलिए जानबूश करके ये उल्डा रहे हैं ये नहीं चाहते हैं कि विरोजगारी पर बहस हो ये नहीं चाहते हैं कि किसानों का जो कर्ज माफ का वादा था उस पर बहस हो ये हमसे बेतर आप समस्ते इन बातों को अब नेरेन स्रिवास्तर जी कुछ पूशेंगे अब गुजराद की जनता ने तेह कर लिया है इस पर भारती जनता पार्टी को हटा देंगे हम जाएं ना जाएं गुजराद की जनता ने तेह कर लिया है नरियन स्रिवास्तर जी फिर जोड़ देना आप भी ये एकदम सौ परसद आपने जवाल ठीक पुछा है भारती जन्ता पार्टी जान बूच करके इन मुद्दों को सामने से लिए लाते हैं कि जो असली मुद्दे हैं किसान का सवाल है नौकरी नौजवान का सवाल है इस प्रदेश का इंट्रसक्षर बेतर उसका सवाल हो उन सवालों पर बहस नहीं करना चाहती मैं पूछना चाहता हूँ मुख्यमंती जी ने पहली बार कहा मुख्यमंती जी ने ये कहा कि हम जासी में और गोरकपुर में मेट्रो बनाएंगे मैं जानना चाहता हूँ बिबक्षी पार्टी की तरफ से जानना चाहता हूँ कि आखिरकार आप भासी में और गरकपर में कैसे मेट्रो बना दोगे जिन मेट्रो के आपने DPR हमने भेजे थे वही मेट्रो आप से कितनी करा पा रहे है अगर हमने एक्सप्रेस बें बना दिया आगरा से लेकर के लखनो तो अधिकारियों से लेकर के बहुत लोगों ने उंगली उठाई कितनी उंगली उठाई, कितनी कोशिश की कि हम समाजवादी लोगों के खिलाफ कारवाई हो जाए, नजाने क्या क्या है, उन्होंने प्रेस के माध्ने हम से छपबाया लेकिं सच्चाई क्या है? एरफोर्स के लोगों ने बहतरीन हवाई जाजों को जो लड़ाकू बिमान ते उनको जमीन पर उतार के दिखा दिया और यही समाजवादी सरकार अगर बन जाती तो पहले दिनी समाजवादी सरकार में काम शुरू जाता और जो दूसरा है उत्तरप्रदेश का बलियाओ गाजीपूर उस तक हम एक्सप्रेश में पहुंचा दे और हो सकता था कि कहीं आजमगर या गाजीपूर में भी इसी तरह लड़ाकू बेमान उतर जाते देगे एक्जिट पूल क्या कह रहे हैं उस पे भी हम जादे ध्यान नहीं दे रहे हैं आंगन वाडियों पे लाठी जो पड़ रहे हैं उस पे जादे हम ध्यान दे रहे हैं अगर एक्जिट पूल अभी करोगे आंगन वाडियों से तो वो सच्चा ही बता देंगी आपको मैंने कहा कि हमारे जो प्रदेश के संग्टन ने पांस सीटे मांगी है और पांस सीटों पे अगर कौंग्रिस समर्थन देती है तो ठीक है और नहीं तो हमारा हर जगे कांग्रेस पार्टी का समर्थन है लेकिन पांस सीटें तो समाजादी पार्टी लड़ेगी मैं तो ये चाहता हूँ कि भगवान, राम, लश्मर, सीता जो आए थे हमसे भी मिला दो प्रेस के लोगों के साथ चाए पिलबा दो सॉरी, जी, ये सॉलिड वेस्ट मेनेजमेंट पर काम करना है अब अब लुक जो, अब लुक जो, अब लुक जो, अब लुक जो, पूछना है दो देखें मेने मेने आपसे कहा कि जब हम बच्पन में थे, मैं रामिसरूम मी गया हूँ आप जब जाते हैं वहाँ पर, अगर किसी को नहीं जानकारी होगी तो मैं बता सकता हूँ कि रामिस्तम जब मंदिरों में जाते हैं आप होँ देखने तो आपको एक गाइड मिलता हुए एक बाल्टी मिलती है तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो कुए से पानी निकाला जाता है और वो आपको नहलाया जाता है हम मिनाक्षी टेंपल भी देखें हम साउज इंडिया के सब जितने भी मंदिर हैं वो देखें जब मैं मैसूर में पढ़ाई करता था जहां से डिगरी हासिल की है वहाँ पर जो मंदिर था वहाँ हम हर हफते जाते थे वहाँ पर नंदी उसे मिलते थे जाकर कि आपके बिंदावन हुआ है गोबर्दन में हमसे ज़्यादा कामी सरकार नहीं कर सकती जितना हमने किया मत्रा में जितना समाजवादियों ने काम किया उससे ज़्यादा काम नहीं कर सकते आयुद्या में भी जो समाजवादियों ने काम किया वो रोख दिया वनारस में भी सबसे ज़्यादा काम समाजवादियों ने किया ये शास्तिरी पुल किस ने बनवाया है नेता जी ने बनना शुरू किया था समाथ थम ने कर दिया उदगाटेनों ने कर दिया कमाल के लोग हैं इसलिए हम आप से कहना चाहते हैं हम जानते हैं कि आप भी नाराज हैं हम ये बाप जानते हैं कि आप भी दुखी हैं मैं ये जानता हूँ मैं ये जानता हूँ शायद आप लोग नहीं कह सकते हैं लेकि आप भी नाराज हैं नहीं आप से नहीं हम से नहीं सरकार से नाराज हैं आप अभी टाइम सर्व इंडिया देखिए मैं आपको बताओं आप लखनो शेहर में रहते हैं हम अपने साथियों से कहेंगे कि बताइए लखनो में सबसे ज़्यादा काम किस न किया है अगर जनता को हम लोग समझाने में कामयाब हो गए मेट्रो पे अगर बोट पड़ा लखनो के सुन्दी गंड पे अगर बोट पड़ा नदी के किनारे पर बोट पड़ा ये जो हमारे लोहिया पार्ग में बहुत सारे लोग अक्सिजन लेने जाते हैं उस पर बोट पड़ा जनेश्यमेस पार्ग पर बोट पड़ा कैंसें स्टूइट पर बोट पड़ा संस्किती स्कूल पर बोट पड़ा पुलिस बिभाग के लिए जो सुधारी कंड किया डायल हंडेट पर बोट पड़ा मेडिकल कॉलेज जो नए नए बनाए लखनो में उस पर बोट पड़ा या आगरा लखनो एक्सप्रेस बे ने जोड़ दिया आगरा को लखनो उस पर बोट पड़ा तो आपकी समाजवादी पार्टी के सबसे ज़्यादा मेयर होंगे और केबल लखनो की बात नहीं मैं कर रहा हूँ आगरा में जो काम हुआ है आपका जो गाज़यबाद में काम हुआ है आपका जो काम मेरट में हुआ है मेरٹ کے لوگوں کو पता है कि मैट्रो छिन गई उनसे कानपूर के लोगों को पता है उनकी मैट्रो छिन गई मैट्रो काम मैंने शुरू कर दिया था और उस समय के केंद्री ये मंत्री जो थे वो आये थे हमारे साथ वहाँ के सांसत हमारे साथ थे और हम दोनों ने मिलकर के उस मेट्रो का शिलानेस किया था और क्या वज़े है कि अब सरकार आजाने के बाद वहां का काम रुक गया अगर जंता को ये बाते हम समझाने में कामयाब हो गए तो आप देखेंगे इसकी सबसे ज़्यादा मेयर समाजवादी पार्टी के होंगे और हम अपने वैपारी साथियों से निवेदन करेंगे अपील करेंगे वैपारी साथियों आप पे संकट लाने वाली सरकार बीजे पी है आप हिसाब किताब अच्छा रखते हैं हिसाब किताब इस बार बना दो समाजवादी की साकित दोड़ा दो अपना हिसाब किताब सब ठीक हो जाएगा और जो संक्या आप पूछरें वो आ जाएगी उससे पहले मैं आप लोगों को भोजन कराऊंगा और फिर आठ तारीकों काला दिवास बनाएंगे लेकिन भोजन उससे पहले आपको कराएंगे ने उसमें RSS ये कहेगी कि हरकुलिस में कुछ कमी थी वो फैलाएगी जमीन नीचे और ये कहा जाएगा कि एक्सप्रेस वेपे पैसा एरफोर्स का लगा है मुझे कल आया एक वेक्ती बताया कि BJP के लिए को कहना है कि इस जो हाईवे बनाने में एरफोर्स का पैसा लगा है भाई हम जूर से नहीं लड़ सकते हैं सुबाय मिशाएजी हम काम से तो आगे निकल सकते हैं जूर से नहीं लड़ सकते हैं वैसे जिसने फिल्म देखी होगी गबबर सिंग वो तो यहीं मानेगा वो फिल्म शोले आपने भी देखी होगी हम आपको नहीं बताएंगे कि किन को उतारेंगे नहीं इन मंत्रियों का बेवार और विधायकों का बेवार आपको पता लग गया बारवंकी का डियेम बहुत ही मानदार है पता नहीं सांसत क्यों शिकायत कर रही है डियेम बारवंकी के बहुत ही मानदार है और भाजपा की सरकार में अधिकारी सब ही मानदार है मैंने आप से कहा कि मुझे जो जानकारी है वो जाडू मारने की जानकारी है उन्होंने बहुत अच्छा जाडू मारा है ताजमेल के आसफाद भारति जिन्ता पार्टी के लोगों जितना कूड़ा था सब भारति जिन्ता पार्टी ने हटा दिया है सवाल यह कूड़ा हटाना सवाल नहीं है सवाल यह है कि कूड़े का क्या होगा जो हमारा पतकार साथी पूछ रहा था ये solid waste management का क्या होगा ये बताई है पतकार साथ ही आपको बहुत जानकारी नहीं है एक बार BJP के लोगों ने कूडे से बिजली बनाने का संकल्क लिया था और जब बिजली नहीं बन पाई तो पतकार ने एक इंजिनर से बुचा कि आखिरकार ये बिजली क्यों नहीं बन पाई तो उस इंजिनर ने कहा था कि कूडे की गुडवत्ता नहीं ठीक है इसलिए बिजली नहीं बन पाई ये बताओ ये जो सवाल हमसे पूछाओ से अब टीवी पे दिखा रहे हूं कि नहीं या उसमें भी मैनेजमेंट है आखरी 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 हमारी समाजबादी सरकार की कोशिस थी कि इंफ्रस्रेक्टर जब उत्तर प्रदेश का बहतर होगा उसके साथ कारोबार और उत्तर प्रदेश भी आगे बढ़ेगा अगर इंफ्रस्रेक्टर बहतर होगा उससे हमारे किसान गरीबों को भी लाफ सीधा सीधा पहुंचेगा हमारी समाजवादी पार्टी की प्राथे मिक्ता थी कि उत्तर प्रदेश का इंट्रसेक्चर बैता हो जिसमें कि हमने सडक आपके बिजली के बड़े बड़े सर्विस्टेशन आपके बड़े बड़े स्पताल आपके बड़े बड़े मेडिकल कॉलेज ये काम करना शुरू सरकार ने कर दिया था और अभी तक ना केंस सरकार से कुछ मिला है और प्रदेश सरकार तो आप जानते हो और आपका बहुत बहुत धन्यवाद